इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Mintop Eva Solution वासोडायलेटर्स के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की एक श्रेणी से संबंधित है। इसका इस्तेमाल गंजेपन की समस्या से जूझ रहे पुरुषों में बालों को बढ़ाने के लिए किया जाता है। Mintop Eva Solution को लेबल पर बताए गए तरीके और मात्रा के अनुसार या डॉक्टर के बताए अनुसार सीधे स्कैल्प पर लगाया जाना चाहिए। इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने स्कैल्प को साफ और सूखा लें। बालों के विकास को नोटिस करने में लगभग दो चार महीने लग सकते हैं। पहली वृद्धि नर्म, रंगहीन और मुश्किल से दिखाई देने वाली हो सकती है। निर्धारित से अधिक इस्तेमाल करने से बाल तेजी से नहीं बढ़ेंगे और साइड इफेक्ट की संभावना बढ़ सकती है। बालों की वृद्धि को बनाए रखने के लिए इस दवा का इस्तेमाल लगातार किया जाना चाहिए। Mintop Eva Solution आमतौर पर अधिकांश लोगों के लिए सुरक्षित और उपयुक्त है, लेकिन इसके कुछ संभावित साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इस दवा के सबसे आम दुष्प्रभाव सिर की त्वचा के प्रभावित हिस्से के खुजली और त्वचा में जलन है। अन्य हिस्सों पर गलती से लगने पर अनचाहे बाल आ सकते हैं। अगर यह आपकी आंख, मुंह या डैमेज त्वचा के संपर्क में आ जाता है तो पानी से अच्छी तरह धोएं। यदि आप साइड इफेक्ट से परेशान हैं या वे दूर नहीं होते हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। आमतौर पर Mintop Eva Solution का इस्तेमाल 18 या 65 से अधिक आयु वाले लोगों द्वारा नहीं किया जाना चाहिए। यदि आपका बाल झड़ना दवाओं जैसे कीमोथेरेपी या किसी प्रकार की पोषण की कमी के कारण हो तो हो सकता है कि यह उपयुक्त न हो। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर है या अन्य स्कैल्प रोगों के उपचार के लिए दूसरे क्रीम या लोशन का प्रयोग कर रहे हैं तो आपको इस दवा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर आपको हृदय रोग या रक्त संचार संबंधी समस्याएं हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।